हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति पावा अपनी Khatti meethi rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होली पे बनाई जाने वाली गुड़ की मठी की रेसिपी, जो खाने में बहुत टेस्टी लगती है और हेल्दी भी है। इसमें कई दिक्कत आती है जब हम इसे बनाते हैं, तो क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए कि आपकी ये परफेक्ट मट्ठी बने। तो आइए मेरे साथ मेरी Khatti meethi rasoi में इसे बनाने के लिए और क्या सावधानी बरते ये देखने के लिए। गुड़ की मट्ठी बनाने के लिए हमें चाहिए गुड़। हम सबसे पहले इसका गुड़ का पानी बनाएँगे। उसके लिए हमें एक कटोरी गुड़ चाहिए। गुड़ हमने अच्छे से तोड़ करके पूरी कटोरी भर करके लिया है। आप कोई भी एक कटोरी का नाप ले सकते हैं, उसी से सारे मेजरमेंट करेंगे हम। और इसी के साथ हमने डाल दिया है गर्म पानी। जिस कटोरी से हमने गुड़ लिया था उसी से एक कटोरी भर के पानी भी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने गर्म पानी लिया है, आप भी गर्म पानी लेंगे तो ये गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। तो अब इसको अच्छे से हम उबालेंगे। जब तक हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता उसको हम हिलाते रहेंगे और एक गाढ़ा सा इसका पानी तैयार कर लेंगे। ये हमारा जो गुड़ है अच्छे से मेल्ट हो गया है और थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे, एक दो मिनट और पकाएँगे और फिर इसको ढक करके हम रख देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। जब तक ये अच्छे से ठंडा नहीं होगा तब तक हम यूज़ नहीं करेंगे। तो इसे ठंडा होने देते हैं और हमारा गुड़ ठंडा हो रहा है तब तक हम अपने आटा ले लेंगे। एक बड़ी परात लेंगे और उसके अंदर दो कटोरी हम आटा लेंगे और दो चम्मच इसमें डालेंगे हम तिल। यहाँ पे सफ़ेद तिल ले रही हूँ। तिल का टेस्ट इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, आप ज़रूर डालिए। और दो टेबलस्पून मैंने डाला है इसमें Desi ghee. यहाँ पे Desi ghee डालेंगे तो बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और आप वैसे तेल भी यूज़ कर सकते हैं। दो से तीन बिल्कुल ठीक रहता है, इससे ज़्यादा अगर आप डालेंगे तो बहुत भुरभुरी हो जाती हैं, तो ठीक से बनेंगी नहीं। तो मोइन आप दो से तीन चम्मच ही यूज़ कीजिए। ये देखिए, ये वाला चम्मच मैंने लिया है। और अच्छे से आटे में घी को मिक्स कर लेंगे। और अब जो हमने तैयार किया था अपना गुड़ का पानी, उसे छान करके डालेंगे। आप पहले छान लीजिए सारे पानी को, फिर धीरे-धीरे करके यूज़ कीजिए। इसमें जितनी ज़रूरत हो उस हिसाब से आप यूज़ कीजिए। बहुत ज़्यादा हमने इसका आटा पतला नहीं गूंदना, थोड़ा सख्त आटा गूंद देंगे। तो ये सारा पानी लग जाता है। अगर आपके आटा में ज़रूरत ना हो तो उसमें पानी आप ज़्यादा नहीं यूज़ करेंगे। इसमें और डाल रहे हैं थोड़ा सा आटा। एक सख्त आटा लगाएँगे। ध्यान रहे हमें ढीला आटा नहीं गूंदना। जैसे हम पूरी का आटा लगाते हैं, हमने वैसा आटा लगा लिया है। ये देखिए इतना सख्त हमारा आटा है। अभी हम इसको रेस्ट करवाएँगे ढक करके। आधे घंटे के लिए आप रेस्ट करवाने रख दीजिए, इससे आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए आधा घंटा हो गया है। ध्यान रहे जब आपका गुड़ का पानी जो हमने बनाया है वो ठंडा हो जाए तभी आप इसमें मिलाएँगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा आपका ढीला आटा हो जाएगा। तो अब हम इसके छोटी-छोटी पेड़े काटेंगे। यहाँ पे पहले छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। उसके बाद इसको हाथों की मदद से गोल करेंगे और ऐसे फ्लैट कर लेंगे। एक तो आप डिज़ाइन ऐसा बना सकते हैं लंबा, या आप सिंपल हाथ में गोल भी कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा पतली नहीं अच्छी लगती, तो थोड़ी सी मोटी होगी तो ज़्यादा टेस्टी लगती है। जैसे मठियाँ होती हैं थोड़ी मोटी होती है तो वो अच्छी लगती हैं। अब हम इसमें तेल डालेंगे। यहाँ पे मैंने गुजिया बनाई थी, उसका तेल है, उसका वीडियो भी मैंने दे, दे रखा है, आप वो भी देख सकते हैं। और जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा और फिर इसको हम सिम कर देंगे, फिर अपनी ये डालेंगे। जितनी हमने मठियाँ बनाई हैं सब डालेंगे। बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं डालेंगे, बस चार से पाँच डालेंगे। ये गुड़ की है इसलिए थोड़ी सावधानी से बनाएंगे। बहुत ज़्यादा डालेंगे तो ये सिकने में दिक्कत होएगी। और जब एक साइड से अच्छे से सिक जाए, ये गुड़ की है तो बहुत जल्दी से रंग ले लेती है, सिक जाती है जल्दी से, तो आप सावधानी से इसे बनाइए। मीडियम टू स्लो पे जाएंगे। ये देखिए कितने जल्दी से रंग आ गया हमारा।
ये बहुत ज़्यादा खस्ता होती हैं तो आप इसे जब तक कलर नीचे से ना आए, ना पलटें। ये देखिए, हमारी ये दोनों साइड से अच्छे से सिक गई है। ऐसा कलर आ जाए तब आप उतारिए। आप बहुत ज़्यादा मोइन डाल देंगे तो आपकी ये भुरभुरी हो जाएगी और टूटने लग जाएगी। तो आप अपने सावधानी से डालिए। बहुत ज़्यादा मोइन नहीं डालना। और अगर आप बहुत ज़्यादा स्लो कर देंगे आँच, तब भी ये सही नहीं बनेगी, घी पी लेंगी। तो मीडियम टू स्लो पे ही इसको बनाएँगे। देखिए, ये सारी हमारी बन कर के तैयार है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और इस तरीके से बनाएँगे तो एकदम खस्ता और टेस्टी बनेंगी। मीठा भी बिल्कुल परफेक्ट है और खस्ता भी है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, गोल्डन ब्राउन। और ये तोड़ के देखेंगे बहुत खस्ता है। अब है इसके टेस्टिंग की बारी। बिल्कुल ठीक, एकदम मीठा भी सही है और खाने में भी खस्ता है। तो आप भी इसी तरीके से बनाइए। क्या सावधानियाँ हमें रखनी है? एक तो मोइन ज़्यादा नहीं डालना और मीडियम टू स्लो पर आप सेकेंगे इसे। और दो कप गेहूँ के आटे में एक कप गुड़ जाएगा और एक कप पानी। ये सब परफेक्ट मेज़रमेंट है जो कि आप इस तरह से बनाएँगे तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। मोइन ज़्यादा डाल देंगे तो बीच में से टूटने लगेगी, सिकेगी नहीं। एक साइड से सिक जाए तब आप पलटेंगे, दोनों साइड से अच्छे से कलर आने तक करेंगे। आप अगर गुड़ बहुत ज़्यादा डाल देंगे तब भी आपकी अच्छे से नहीं सिकेगी और अच्छे से नहीं बनेगी, खिंडरने लग जाएँगी, बिखरने लग जाएँगी। तो आप बहुत ज़्यादा गुड़ भी नहीं डालिए, एक कप बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है तो आप वही डालिए। तो बस यही सावधानी रखेंगे और यही परफेक्ट मेज़रमेंट रखेंगे तो आपकी मठरी खस्ता और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगी। तो आप ये बताइए आपकी ये रेसिपी कैसे बनी? आप बनाएँ तो मुझे अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। तो फिर हम मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। जब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और सदा मुस्कुराते रहिए। Happy Holi. Thank you.